देखिए, मंगल को ग्रहों में सेनापति माना जाता है। जैसे सूर्य राजा है, बुध मंत्री है, शनि सेवक है, वैसे ही मंगल जो है वो ग्रहों में सुरक्षा का प्लेनेट है, वो सेनापति है। शक्ति, ऊर्जा, आत्मविश्वास और पराक्रम का स्वामी है। आपके जीवन में शक्ति कितनी है, आपके जीवन में ऊर्जा कितनी है, आत्मविश्वास कितना है और आपके अंदर पराक्रम कितना है, इसका स्वामी मंगल होता है। इसका मुख्य तत्व अग्नि तत्व है। मंगल फायर एलिमेंट का मालिक है। हालांकि 75% मंगल फायर है और 25% वाटर है, लेकिन मोटे तौर से जो इसका मुख्य तत्व है वो अग्नि तत्व है और इसका जो मुख्य रंग है वो लाल है। तांबा इसकी धातु है, तांबा इसकी प्रमुख धातु है मंगल की, और मंगल का जो अनाज है वो जौ है। मेष राशि और वृश्चिक राशि का स्वामी है मंगल। इन दोनों राशियों पर मंगल का अधिकार होता है, मेष राशि और वृश्चिक राशि। मंगल मकर राशि में सबसे ज्यादा मजबूत होता है और कर्क राशि में सबसे ज्यादा कमजोर होता है। यानी अगर मंगल 10 नंबर में बैठा है तो सर्वाधिक मजबूत है, और अगर 4 नंबर में बैठा है यानी कर्क राशि में बैठा है तो सबसे ज्यादा कमजोर है। अब ये कैसे जाने कि मंगल हमारा कमजोर है, मंगल हमारा वीक है, इसके लक्षण क्या हैं, सिग्निफिकेंस क्या है? देखिए, मंगल अगर कमजोर होगा तो व्यक्ति में साहस का अभाव होगा, व्यक्ति साहसी नहीं होगा, डरपोक होगा, निर्णय नहीं ले पाएगा, साहस से आगे बढ़कर के काम नहीं कर पाएगा। व्यक्ति छोटी-छोटी चीजों का निर्णय नहीं ले पाता। अगर मंगल कमजोर है तो आप छोटी-छोटी चीजों का निर्णय लेने में परेशान होंगे, छोटे-छोटे डिसीजंस भी आप सही समय पर नहीं ले पाएंगे और छोटे-छोटे निर्णयों में आप अक्सर फंस जाएंगे। व्यक्ति के अंदर जोखिम उठाने की हिम्मत नहीं होती। जो रिस्क फैक्टर है कि मैं जीवन में रिस्क ले लूं, नौकरी बदल लूं ना बदलूं, मैं पैसे लगा दूं ना लगाऊं, जो रिस्क फैक्टर है वो थोड़ा कमजोर हो जाता है। व्यक्ति जोखिम नहीं उठा पाता अगर कुंडली में मंगल कमजोर है तो। मंगल अगर कमजोर होगा तो व्यक्ति की त्वचा पर अक्सर काले धब्बे पड़ जाते हैं, अक्सर ब्लैक स्पॉट्स व्यक्ति के स्किन पर, व्यक्ति की त्वचा पर रहते हैं। और अक्सर व्यक्ति का पाचन तंत्र गड़बड़ होता है। अगर मंगल कमजोर होता है तो जो स्टमक की फायर है, जिसको जठराग्नि कहते हैं, पेट की जो आग है जठराग्नि है, वो कमजोर हो जाती है और पेट का फायर कमजोर होने से खाना पचने में वक्त लगता है, पाचन तंत्र गड़बड़ होता है।
जिनका मंगल कमजोर होता है, ऐसे लोगों के पेट के बीच में मीठा मीठा दर्द होता रहता है। अक्सर लोगों को ज्यादा नहीं होता, लेकिन पेट में भारीपन का, पेट में हल्के हल्के दर्द का ये अनुभव निश्चित रूप से होता रहता है।